दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल में दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपने भी नया BSNL का SIM लिया है या फिर अपने SIM को BSNL में पोर्ट कराया है तो आप अपने SIM को कैसे एक्टिवेट करेंगे जी है दोस्तो किस तरीके से आपको एक्टिवेट करना है आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी दूँगा तो वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखिएगा और ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी तो चलिए हम आपको बताते हैं कि किस तरीके से जो है आपको अपने new BSNL SIM को एक्टिवेट करना है दोस्तों इसके लिए आपको जो है आपका अधार कार्ट भी आपके पास रखना है तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि किस तरीके से जो है आपको अपने new BSNL SIM को एक्टिवेट करना है दोस्तों अभी हमने अपने BSNL SIM मोबाइल में लगा लिया है तो अभी हमारी SIM पर नेटवर्क भी आ चुका है आप देख सकते हैं यहाप यह नेटवर्क है तो आप भी जरb SIM को लगाते न है तो आप देख लेना है अगर आपको नेटवर्क नहीं आ रहा है तो आपको दुवारा से sim निकाल के लगा लेना है तो मारपाज यहाँ पर network आगया है अगर आपको सेटिंग में जाकर network को सेलेक्ट भी कर लेना है तो यहाँ पे अभी हमारे SIM पे जो है network आ गया है तो हमको यहाँ पे जो है tally verification करना है तो tally verification करने के लिए दूस्तों करना क्या होगा आप जो SIM लेते हैं SIM के पीछे ही आप देखेंगे यहाँ पे number दिया होता है to activate for the tally verification dial 1507 1507 जो है आपको tally verification करना होगा तो इसके लिए आप आपको आधार काड़ आपको अपने पास रख लेना है तो अब जो है जो है हमयाँ पर dialer में जाकर के यहाँ आप टैली verification कर लेते हैं इस तरीके से हम टैली verification करते हैं पर 1507 पर हमने हैं और सभी नए और मौजुदा ओफस से संबंधित चानकारी प्राप्त कर सकते हैं तो फिर देर किस बात की तुरंत अपने अंड्रोइड मोबाइल पे बी असनल अप डाउनलोड करें और सुविधाओं का लाभ लिजिए हिंडी में चानकारी के लिए एक डाय करें तो कंटे तुरिया ग्राहक हमारे ग्राहक सेवा अजिकारी के माध्यम पे चैली वेरिफिकेशन करने के लिए क्रिपया एक दबाएं तुम येट करते हैं कस्तुमर का से कनेक्ट होने के लिए हलो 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 अब का इसार है हाजी ये मेरा नंबर जो यह को वेरिफाई करा ना था हलो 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 है नंबर एटिट अपर चैट कर लो क्या है नंबर चाहलो एटिट कर लो क्या है जी सब्सक्राइब है कि मेरा जो नंबर है अल्रेडी एक्टिवेट है तो मैं कस्तुमर केर वालो में बोल दिया कि मेरा नंबर जो है अगर आपका नंबर एक्टिवेट नहीं होगा तो आप से वह कुछ डिटेल पूछेंगे आपके अधार का नंबर और आपका नाम या फिर आपके फादर का या डेटा बॉर्थ पूछेंगे तो आपको बता देना है तो ऐसे जो है आप इस तरीके से कस्टमर केर में कॉल करके जो है अपने बीएसेनल के नंबर को एक्टिवेट कर सकते हैं तो उमीद करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और यह वीडियो आपको अ